C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग एक।
Audiobook Apni Zaban छठी जमात के लिए।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग एक का बारहवां सबक।
सबक नंबर बारह, Rabindranath Tagore, मुसन्निफ़ मौलवी अब्दुल हक, सफ़ा नंबर तिहत्तर। रविंद्र बाबू सात मई 1861 ईस्वी को कलकत्ता में पैदा हुए। आपके वालिद महर्षि एक सूफी मनीष बुजुर्ग थे। चौदहवें और सबसे छोटे बेटे थे। घर वाले मोहब्बत से उन्हें राबी कहते थे। आपके वालिद महर्षि एक सूफी मंश बुजुर्ग थे। उनकी सारी जिंदगी ईश्वर भक्ति और गरीबों की मदद करने में गुजरी। अपने ज़माने के मशहूर आलिम थे। बंगाली, संस्कृत और हिंदी के साथ साथ Urdu और फारसी ज़बानें भी अच्छी खासी जानते थे। सच्चे देशभगत थे और शबो रोज़ कौमो मुल्क की बहबूदी की फ़िक्र में लगे रहते थे। टैगोर के ख़ानदान में बच्चों की तालीम व तरबियत उसी मखसूस ढंग से दी जाती थी जिस पर सदियों हिंदुस्तान की तहज़ीब व तमद्दुन को फ़ख्र रहा है। सुबह सवेरे उठना, मुंह हाथ धोकर दर्शन के लिए अखाड़े पर पहुंच जाना, अखाड़े से निकलते ही स्कूल चला जाना। तमाम दिन स्कूल में गुजार कर सपहर को जब ये बच्चे वापस आते तो घर पर पढ़ाने वालों का सिलसिला शुरू हो जाता और रात नौ बजे उन्हें कैदियों की तरह सोने पर मजबूर कर दिया जाता। टैगोर बंगाल के मुमताज़ तरीन अमीर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे, मगर उस ख़ानदान में अपने बच्चों की तरबियत का ढंग भी बस नमूने का था। बच्चों के लिए ना तो कीमती कपड़ों का एहतमाम था, ना अच्छे अच्छे मुर्गन खानों का, ना ऐशो आराम का वो तमाम सामान फराहम किया गया था जिसने आज नस्लों को बर्बाद कर दिया है। खुद टैगोर मामूली कमीज़ और पाजामा पहनते, आमतौर पर स्लीपरों का एक जोड़ा मिला करता था। घर पर ज़्यादातर नंगे पांव रहते थे। अभी टैगोर आठ ही बरस के थे कि उनके बड़े भाई ज्योतिनाथ ने उनसे कहा,
राबी, तुम शेर क्यों नहीं कहते?
सफ़ा नंबर चौहत्तर। टैगोर ने पहली नज़्म कंवल पर लिखी।
नज्म कैसी थी कुछ पता नहीं, लेकिन ऐसा ज़रूर था कि उसे देखकर ज्योतिनाथ की आंखों में खुशी के आंसू छलक आए। उन्होंने अपने छोटे भाई की हिम्मत बढ़ाई और सबसे पहले बंगाली बहरों के उतार चढ़ाव पर तालीम दी। टैगोर की शायरी की ये इब्तिदा थी। इसके बाद जब नॉर्मल स्कूल पहुंचे तो बाकायदा सुर्ख रंग की कॉपी पर शेर लिखने लगे। अक्सर फुर्सत के वक्त ये अपने शेर ज्योति बाबू को सुनाया करते थे। ज्योति जब उन्हें अपने दोस्तों से मिलाते तो हमेशा शायर की हैसियत से तारुफ कराते। इस हिम्मत अफजाई का ये नतीजा निकला कि ये जल्द शायर की हैसियत से रूशनास हो गए। बात कुछ और आगे बढ़ी। टैगोर की शोहरत नॉर्मल स्कूल के सुपरिंटेंडेंट तक पहुंची। उन्होंने टैगोर के शेर सुनकर उन्हें अपने ख़ास शागिर्दों में शामिल कर लिया। टैगोर की ज़िंदगी जिस अधूरी तालीम के दौर से गुजर रही थी, वो टैगोर के ख़ानदान के लिए किसी तरह इत्मीनान बख्श न थी। अपने बड़े भाई ज्योतिनाथ के साथ उन्हें इंग्लिस्तान तालीम हासिल करने के लिए भेज दिया गया। ये 1877 ईस्वी की बात है। टैगोर को पहले तो एटन कॉलेज, फिर यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन में दाखिल करा दिया गया, जहां वो कई महीने तक पढ़ते रहे। लेकिन जल्द ही उनका दिल उचाट हो गया। तास्सुब, काले गोरे का फ़र्क, गुलाम और आका का इम्तियाज़, इन सब बातों को उनका दिल बर्दाश्त ना कर पाया और एक मर्तबा फिर उन्होंने अपना सारा ध्यान शेर व शायरी और अदबी मशगलों की तरफ लगा दिया। उस ज़माने में उन्होंने नज़्म से ज़्यादा नस्र लिखने की कोशिश की। इंग्लिस्तान में कुछ दिन ठहरने के बाद जैसे गए थे वैसे वापस आए, कोई डिग्री साथ ना लाए। ख़ानदान के लोग नाराज़ थे, इसलिए उनको हुक्म मिला कि शीलदान पहुंचकर जागीर का इंतज़ाम करें। यहाँ उन्हें पहली बार इस हिंदुस्तान की गरीबी और इफलास, गांव वालों की भल मनसाहट और इंसानियत को गहरी नज़र से देखने का मौका मिला। यहाँ उन्हें गरीब काश्तकारों की सादा ज़िंदगी से साबका पड़ा। यहाँ वो गरीबों और मज़दूरों के दुख दर्द में शरीक रहे और जागीर का इंतज़ाम इतना अच्छा किया कि सभी मुतमईन हो गए। यहाँ उनकी शायरी को नई ज़िंदगी मिली। उनके बहुत से ड्रामे और गीतों के मजमुए इसी शीलदान की पैदावार हैं। टैगोर को मौसीकी से भी कुदरती लगाव था। आपने बचपन से मौसीकी की बाकायदा तालीम हासिल की। उन्होंने न सिर्फ गीत लिखे बल्कि उन्हें दिलकश धुनों पर गाकर सुनाया।
उन्होंने अपने गीतों की धुनें खुद बनाईं। उनकी बनाई हुई धुनें रफ्ता रफ्ता बंगाल की सबसे ज़्यादा मकबूल संगीत बन गईं। उन्हें रविंद्र संगीत का नाम दिया गया। बंगाल की मौसीकी में रविंद्र संगीत को एक अहम मकाम हासिल है। सफ़ा नंबर पिछहत्तर। टैगोर की एक और बात सुनकर आपको बड़ा अचंभा होगा। उन्होंने साठ साल से ज़्यादा की उम्र में मुसव्विरी सीखी। भला इतनी उम्र को पहुंचकर इंसान किसी नए फ़न को तो क्या सीखता, अपने उस फ़न से भी उकता जाता है जिसका वो माहिर होता है। लेकिन टैगोर ने उम्र के उसी हिस्से में एक नए फ़न को सीखा, पूरी तवज्जो और मेहनत से सीखा और अभी उसे सीखे हुए दस बारह साल भी ना हुए थे कि मुसव्विरी के माहिरों ने उन्हें मुसव्विरी के पैगंबर का दर्जा दिया। टैगोर की तस्वीरें ज़्यादातर कुदरती मनाजिर पर हैं, जंगल के जानवरों पर हैं और परिंदों पर हैं। उन तस्वीरों की तादाद लगभग तीन हज़ार है। टैगोर हिंदुस्तान के नहीं, दुनिया के बहुत बड़े शायर थे, बहुत बड़े संगीतकार थे, बहुत बड़े मुसव्विर थे। सब बातों के साथ साथ इंसान भी थे, बहुत बड़े इंसान, जिससे मिलते बराबरी से मिलते, बहुत अखलाक से मिलते, जिस किसी से मिलते उसकी हैसियत के मुताबिक बातें करते। उन्होंने एक ज़मींदार या जागीरदार के घर में आँख खोली थी, लेकिन उनकी सादा ज़िंदगी काबिल रश्क थी। सादा लिबास पहनते थे, खाने में किसी किस्म का तकल्लुफ़ नहीं, हमेशा सादा ग़िज़ा खाते थे। अपने शागिर्दों को भी यही मशवरा देते थे।
सादा और कुदरती उसूलों पर ज़िंदगी बसर करो।
टैगोर को उस्ताद की हैसियत से बहुत ऊंचा मकाम हासिल है। हिंदुस्तान के पुराने ऋषियों की तरह उन्होंने हमारे लिए एक लाजवाल तुर्का छोड़ा है और वो है शांति निकेतन। उन्होंने कलकत्ता से नब्बे मील के फासले पर एक छोटे से स्कूल की बुनियाद डाली। यहाँ बच्चों को मुफ्त तालीम दी जाती थी। इस स्कूल को चलाने में उन्हें बड़ी माली दुश्वारियों का सामना करना पड़ा। पूरी का घर बेचा, बीवी के जेवरात फरोख्त किए और थोड़ी बहुत इमदाद बाहर से हासिल की। खुदा खुदा करके उसे विश्व भारती की शक्ल दी और अब इस इदारे को यूनिवर्सिटी का दर्जा हासिल है। लाफानी शाहकार, गीतांजलि का खालिक और कौमी तराने का जन्मदाता सत्रह अगस्त 1941 ईस्वी को इस दुनिया से रुखसत हो गया। अर्थी के साथ कई मील लंबा जुलूस था। इस जुलूस में हिंदू भी थे, मुसलमान भी थे, ईसाई भी थे और सिख भी थे।
दूसरे मुल्कों के वो लोग भी थे जो कलकत्ता में रहते थे और ये सब शायर आज़म के आखिरी दर्शन के लिए बेताब थे, बेकरार थे। सफ़ा नंबर छिहत्तर।
मानी याद कीजिए।
महर्षि,
बड़े मर्तबे वाला इंसान संत,
सूफी मनिष,
सूफी जैसा,
ईश्वर भक्ति,
खुदा की इबादत,
अखाड़ा,
साधुओं के रहने की जगह, कुश्ती लड़ने की जगह,
बहबूदी,
भलाई,
शबो रोज़,
रात और दिन,
सदियों,
सैकड़ों साल,
तहजीब,
कल्चर, बाउसूल ज़िंदगी गुजारने का तरीका, शहरी ज़िंदगी,
तमद्दुन, सपहर,
तीसरा पहर,
मुमताज़ तरीन,
सबसे ज़्यादा काबिल ताज़ीम,
मुर्गन खाने,
घी चिकनाई वाले खाने,
फराहम करना,
मुहैया करना, जाना पहचाना,
तारुफ, इत्मीनान बख्श,
इत्मीनान के काबिल,
तासुब,
तरफदारी, जानिबदारी,
आका,
मालिक,
अदबी मशगला,
अदबी काम,
भल मनसाहट,
शराफत, नेकी,
काश्तकार,
किसान, खेती करने वाला।
जागीर,
वो ज़मीन जो सरकार से हासिल हो, वो बहुत बड़ी जायदाद जो बाप दादे ने छोड़ी हो।
अचंभा,
ताज्जुब,
मकबूल,
पसंदीदा,
रश्क,
किसी की अच्छाई को देखकर उस जैसा बनने की ख्वाहिश या उससे जलन महसूस करना।
तकल्लुफ़,
बनावट, झिझक,
लाजवाल,
जिसमें कभी गिरावट या कमी ना आए,
लाफानी,
हमेशा बाकी रहने वाला,
शाहकार,
सबसे बड़ा कारनामा,
इम्तियाज़,
फ़र्क, मुनफरिद पहचान,
दर्शन, एजाज़,
दीदार, इज़्ज़त, रुतबा, मर्तबा,
मुसव्विर।
तस्वीर बनाने वाला।
सफ़ा नंबर सतहत्तर। सोचिए और बताइए।
एक, Rabindranath TAGORE कहाँ पैदा हुए?
दो, राबिंद्र बाबू को घर वाले किस नाम से पुकारते थे?
तीन, टैगोर खानदान में तालीम तरबियत का क्या तरीका था?
चार, टैगोर ने शायरी किसके कहने से शुरू की?
पाँच, इंग्लिस्तान तालीम हासिल करने के लिए टैगोर को क्यों भेजा गया?
छः, टैगोर तालीम छोड़कर वतन वापस क्यों आ गए?
सात, मौसीकी से टैगोर की दिलचस्पी किस तरह ज़ाहिर होती है?
आठ, शीलदान जाकर टैगोर को क्या देखने का मौका मिला?
नौ, टैगोर ने मुसव्वरी किस उम्र में सीखी?
दस, टैगोर ने कैसी ज़िंदगी गुजारी?
ग्यारह, टैगोर अपने शागिर्दों को क्या मशवरा देते थे?
बारह, तालीम को फ़रोग़ देने के लिए टैगोर ने क्या-क्या काम किए?
तेरह, हमारा कौमी तराना क्या है और उसे किसने लिखा है?
चौदह, Rabindranath Tagore का इंतकाल कब और कहाँ हुआ? सफ़ा नंबर अठहत्तर।
खाली जगह को सही लफ्ज से भरिए।
एक, Rabindranath Tagore के लाफानी शाहकार खाली जगह को नोबेल प्राइज़ के लिए मुंतखब किया गया।
दो, रविंद्र बाबू खाली जगह को कलकत्ता में पैदा हुए।
तीन, आप अपने वालिद बुजुर्गवार महर्षि देवेंद्र नाथ टैगोर के खाली जगह और सबसे खाली जगह बेटे थे।
चार, घर वाले मोहब्बत से उन्हें खाली जगह कहते थे।
पाँच, टैगोर ने पहली नज्म खाली जगह पर लिखी।
छह, उन्होंने खाली जगह से ज्यादा की उम्र में मुसव्वरी सीखी।
सात, उन्होंने हमारे लिए एक खाली जगह तुरका छोड़ा है और वो है शांति निकेतन।
यहाँ दिए हुए लफ्जों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
कौमी तराना,
तालीम व तरबियत,
हिम्मत अफजाई,
लाजवाल,
शबो रोज़,
तहजीब व तमद्दुन,
वाहिद से जमा और जमा से वाहिद बनाइए।
सूफी,
फ़िक्र,
ख़ानदान,
बहरों,
अशआर,
शोरा,
काश्तकारों,
गीतों,
ड्रामा,
फ़न,
तसावीर,
मनाजिर,
उसूल,
मुल्कों।
मशागिल,
सफ़ा नंबर उनासी। इन लफ्ज़ों के मुतज़ाद लिखिए।
मगरिब,
मोहब्बत,
ज़वाल,
इब्तिदा,
शागिर्द,
बाकायदा,
फ़रोख्त।
लाफानी।
सही जुमले पर सही और गलत पर गलत का निशान लगाइए।
एक, Rabindranath Tagore को एहतराम और मोहब्बत से गुरुदेव भी कहा जाता है।
दो, टैगोर बंगाल के गरीब ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे।
तीन, टैगोर को हिंदुस्तान का कौमी शायर माना जाता है क्योंकि उनकी लिखी हुई नज़्म जन गण मन हमारे मुल्क हिंदुस्तान का कौमी तराना है।
चार, टैगोर ने इंग्लिस्तान में अपनी तालीम मुकम्मल की।
पाँच, टैगोर ने शांति निकेतन की बुनियाद डाली थी।
यहाँ दिए हुए वाक़यात को सही तरतीब से लिखिए।
एक, अभी टैगोर आठ बरस के थे कि उनके बड़े भाई ज्योतिनाथ ने उनसे कहा, राबी तुम शेर क्यों नहीं लिखते?
दो, यहाँ उन्हें गरीब काश्तकारों की सादा ज़िंदगी से साबका पड़ा।
तीन, राबिंद्र बाबू सात मई 1861 ईस्वी को कलकत्ता में पैदा हुए।
चार, इंग्लिस्तान में कुछ दिन ठहरने के बाद जैसे गए थे वैसे वापस आए, कोई डिग्री साथ न लाए।
पाँच, उन्होंने कलकत्ता से नब्बे मील के फासले पर एक छोटे से स्कूल की बुनियाद डाली।
छह, टैगोर को उस्ताद की हैसियत से बहुत ऊँचा मुकाम हासिल है।
सात, टैगोर ने पहली नज्म कंवल पर लिखी। सफ़ा नंबर अस्सी।
यहाँ दिए हुए लफ्ज़ों में से मुज़क्किर और मुअन्नस अलग अलग करके लिखिए।
ऐलान,
एजाज़,
ज़िंदगी, तहजीब, शेर।
मदद, ताल्लुक़, नज़्म।
गौर कीजिए और लिखिए।
Urdu ज़बान में हिंदी ज़बान के बहुत से अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, जैसे लफ्ज़ दर्शन दर्शन को Urdu में दीदार कहते हैं। इसी तरह यहाँ हिंदी के कुछ अल्फाज दिए जा रहे हैं, उनके Urdu लफ्ज़ लिखिए।
ढंग,
जन्मदाता,
अचंभा,
देशभक्ति,
संगीत।
याद रखिए।
Rabindranath Tagore हिंदुस्तान के कौमी शायर हैं।
Rabindranath Tagore को एहतराम और मोहब्बत से गुरुदेव भी कहते हैं।
Rabindranath Tagore की किताब गीतांजलि को नोबेल प्राइज़ मिला, जो दुनिया का सबसे बड़ा इनाम है।
गौर करने की बात।
Rabindranath Tagore बंगाल के अमीर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे।
लेकिन उन्होंने सादा ज़िंदगी बसर की।
वो गरीबों और मज़दूरों के दुख दर्द में शरीक रहे और उन्होंने बड़े बड़े कारनामे अंजाम दिए।
इसी के साथ Apni Zaban भाग एक का बारहवां सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक तेरह आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.